एलो श्रूंज माइनम इस इंजन और इस वीडियो के अंदर हम करने वाले इंगलिश का चाप्टर नंबर सेख जो कि है दा मंकी एंड और क्रोकोडाइल अब आप लोगों ने ये स्टोरी तो पढ़ी ही होगी कि एक बंदर मगरमच की स्टोरी पढ़ी है जिसमें जो तरीके से बंदर अपने आपको बचाता है आप सब लोगों ने ये स्टोरी तो पढ़ी ही होगी मतलब बच्पन में स्टोरी सुनाई होगी आपकी फामिली ने आपको स्टोरी बुक्स में आपने पढ़ी होगी अब हम इसी स्टोरी को तुबार से पढ़ने वाले हैं इसकी ओरिजिनल फॉर्म में कि असली में स्टोरी कैसी है जो हमारी पंच तंतरता में पंच तंतरत, sorry स्ट्रेंज मुझे पनाउंस निकला जला पड़े पंच तंतरत नाम की एक पूरी हमारी लिट्रेचर है जिसके गैदर सारी ऐसे तिस्टिस्टी फ्रूट्स उखते थे और उस पर मंकी रहता था यह मेट फ्रेंड्स विद अ क्रोकोडाइल गेविम डेलीशियोस फ्रूट्स तो इट एट एंड सेंड सम फोर इस वाइफ अब उसने उस मंकी ने क्रोकोडाइल से दूस्ती कलें जिसको वो फूट्स खिलाते था अपने पड़ के और उसे उसकी वाइफ को भी देता था वो हर दिन मिलते था बातषीत करते था बंस जो मंकी था फो पेड पर अच्छोड जो जमीन पर आज हम स्टार्ट करते हैं लेडन विद फ्रूटस, एक पेड एक नदीम के पास जो पेड था वहां पे एक बंदर ने अपना घर बसा लेता है, उस पेड पे जो फूरोटों से बहर आ उतल रहा था, फूरा भरा उवर लूड इड गरा मुझने उतल लूडे ना फ्रूटों के साथ भरा, वहां पे मंंक Monkey was happy but lonely and wanted a companion to talk and to share the fruit with. A monkey खुश तो था कि उस खाने के लिए टेस्टी फ्रूट्स थे, लेकिन वो केला था, उसको एक दोस्त चाहिए था, एक कम्पानिय चाहिए था बात करने के लिए, इसके लिए वो अपने फ्रूट्स शेयर कर पा है. But there was no one around, कोई था ही नहीं, not even another monkey, कोई और monkey भी नहीं था. Till one day, a crocodile appeared on the riverside, लेकिन एक दूने a crocodile river के पास आ गया. Hello there, said the monkey, do you live in this river? Would you like to eat some fruit? वो के था कि, hello, कि क्या तुम इस नदी के आस्वासी रहते हो क्या, क्या तुम फ्रूट्स खाते हूँ? Good morning, said the crocodile politely, मतला इदम, प्यार से. I did come here in search of food for myself and my wife. या मैं आया तु था, अपने लिया और अपने वाइफ के लिए खाना लेने के लिए. Nice of you to offer me fruit. मुझे सुनके खुशी हुई कि तु मुझे fruits देना चाहते हूँ? The monkey plucked some from the nearest branch and threw them down. जो monkey होता है, वो थोड़े से, जो fruits होते हैं, उनको pluck करता है, मतला तोड़ता है पेड से और उसके बाद वो पाने में डाल देता है. The crocodile found them delicious. Crocodile को भी वो बहुत tasty लगते हैं. Thanks, he said. May I have some on my next visit? Certainly, as many as you like and some for your wife too, said the monkey. To come again, I am rather lonely here. अब जो crocodile होता है, वो कहता है, थैंक यू तुम फ्रूट्स देने के लिए, फिस बाद वो कहता है, क्या मैं अगली बारा होता है, तुम दुबारा मुझे दोगे. तो monkey कहता है, ठीक है, मैं तुमें भी दूँगा और तुमारी वाइफ को भी दूँगा. तुम दुबारा आना, मैं यहाँ पर काफ ज़दा लोनली हूँ. तो crocodile विजिटे दे मंकी रेगुलर्ली अफर जो crocodile था, वो monkey को रेगुलर्ली मिलना शिरू हो गया. और एक दूँगा दूँगा दूँगा. वो बहुत सारी बाते करते था, और कभी भी बाते से थकते नहीं थे. वो बात करते थे, एक एनिमल्स के बारे, बोर्स के बारे में, कैसे जो विलेजमें रहने वाल हो गया, उनको भी परशानी हो, तो भी क्रॉप्स को ग्रोव करने में इस यह बारिश कम होती है. एक बर जो crocodile होता है वो monkey की पस तो बोड़ी जादेतक रूख जाता है और उसकी wife और उसकी wife को ना काफ़ादा irritation होगी गुसासा आगया इन्टजार करते करते और वेटीं managing the crocodile, little crocodiles they had just been hatched और अपने बच्चों को समालते जो भी पैदा होगे थे she said who is this friend of yours you are so fond of तो उसे जिससे तुम इतना प्यार करते हूं Oh, he's a very nice monkey He replied He lives on a fruit tree He sends me fruits for you every day He don't accept me to climb trees, do you? तो कहता है, कि वो बहुत अच्छा monkey है वो अब बहुत अच्छा monkey है वो हम fruit tree पे रहता और वो मुझे हर देन fruits देता है तुम यह तो नहीं सोची होगी ना कि मैं जब तुमाने ले fruits लाता था तो मैं पेड़ पे चड़ता था A nice monkey, I'm sure replied the wife with obvious sarcasm अब इस तुम इस तुम आपके लेक नया वर्ड है मेभी आपके जानते होंगे इसके बारे में नहीं जानते है Sarcasm Sarcasm is basically हम एक लाइन बोलते है लेकिन हमें जो हम मीन हमें एक लाइन हम बोलते हैं लेकिन उसका मतलब कुछ और होता है जैसे वो जो wife थी वो तो पूरे तरह से annoyed थी उसको irritation ती गुस्ता आनाता है उस दोस्त पे जो उसके crocodile उसके husband ने बनाया हुआ था लेकिन तो भी वो जो monkey था लेकिन तो भी जो तायम स्पेंट करता था था उस monkey के साथ अपनी वाइस अदर टाइम वो उस monkey के साथ स्पेंट करता था कासे जो वाइस तो कभी गुसार था लेकिन उसे तो भी बोल दिया हाँ हाँ है एक नाइस monkey I'm sure कि लाइक बोट अची बात है एक अच्छा बंदर है if you ask me this monkey should be my food अगर तो मुझसे पूछो ना तो यह जो मंकी है जो तो मारे दोस्ते ही मेरा खाना होना चाहिए I won't eat his heart so much मुझसका दिल बोहुत खाना है यार मेरा मन कर रहा है what a foolish thing to say वो कहते कि क्या तुम यह पागलो वाली बात कर रहे हूँ crocodile shout करता है I can't kill a friend though I won't mind a monkey occasionally for a change of food मैं दोस्त को नहीं मार सकता है हाँ वो बात अलाग है कि थोड़ा बहुत अपने स्वाद को change कर लगे हमें शायद बंदर खाने चाहिए लेकिन मैं दोस्त को नहीं मार सकता you bring him here ordered his wife I want to see him so you can eat him never declared his husband his wife was furious and she dived to hide herself at the bottom of the river leaving the little ones to pester her by their husband अब जुसकी वाइफ है वो कफ़दा गुस्ता हो जाती है और पानी के रिवर की बोटर में जाके बैट जाती है और फिर वो अपने बच्चों को अपने हजबन के साथ छोड़ देती है और उनको समालने के लिए the crocodile was in a serious dilemma अब डिलेमा को क्या मतलब होता है करता था finally he decided to be on the side of wife लेकिन लास्ट वो से डिसाइड करा कि अपनी wife के side है she was his life partner after all कि वो उसकी life partner थी after all I know it's a sin to betray a friend but I have no choice he said to himself I'll invite the monkey home and hope for the best वो कहता है मैं जानता हूँ ये एक sin है यानि बुरी चीज है ये एक पाप है एक दोस को betray का लेकिन मेरे पास तो कोई choice ही नहीं है उसने खुद को बोला मैं मंकी को invite करूँगा घर आने के लिए और मैं सोचता हूँगी जो भी होगा अच्छा ही होगा my wife wants to you for over me dear friend the crocodile कहता है अपने मंकी को जब वो उससे अगली बार मिलने जाता है you must come home with me today वो कहता है कि तुमने आज मेरे साथ मेरे घर आना होगा with pleasure said the monkey I am no swimmer but I can ride only a bath and they set out वो कहता है कि ठीक है कोई बात नहीं हम चलते हैं पर वो मंकी कहता उसको कि मैं कोई swimmer तो नहीं हूँ मुझे swimming नहीं आती but मैं तुमारी पीट पे चड़ जाओंगा और उसके बाद हम लो जा सकते हैं और फिरस बाद वो निकल ते रे set out in the middle of river where the current was strongest the crocodile could not no longer hide his intentions अब वो river की बीच में थे जहां सब पाने का बहाव सब से ज़्यादा और क्रोकोडाइल अब ना पेट पेट पेदे बात रखे नहीं पा रहा था उसको था कि अब मैं बताना पड़ेगा यार। उसको बहुत बुरा लग रहा था इसको बताना पड़ेगा कि हो क्या रहा है क्यों मंकी को ले जा रहा है वो कहता है sorry my friend he said hesitatively but I have to go under water now कि मुझा पानी के अंदर जाना पड़ेगा I have brought you to kill you my wife cannot survive without eating your heart goodbye okay then मैंने तुम्हे या इसले लाया अब मुझे पानी के अंदर जाना पड़ेगा और मैं तुम्हे या इसले लाया था कि तुम्हें मार सकूं क्योंकि मेरी वाइफ को तुम्हारा दिल खाना है और फिर हो कहता है goodbye the monkey was scared and distressed अब जो monkey था काफ़ेज़ा डर गया था और परिशान हो गया था but he was sensible पर वो उसके दिमाग था and clever भी वो चत्तुर रपी थाजे से सारे monkey होते है he kept a cool head वो अपने सर को थोड़ा थंडा रखता है और फिर वो सोसता है क्या करूं क्या ना करूं फिर वो बोलता है I'll do anything for you and your family वो कहता है मैं तुम्हारे तुमारी फैमिले के लिए कुछ भी कर सकता हूं you are my only friend after all कि तुम मेरे एग ही दो दोस्तो what is a monkey's heart compared with the life of crocodile's wife कि यार एक monkey का दिल क्या है अगर नो compare कर एक crocodile की wife के सामने but how foolish could you be पर तुम कितने बेवपूफ हो यार why didn't you tell me before कि तुमने मुचे पहले क्यों नहीं बताया I had brought my heart along मैंना पर दिल को मैं साथ लाता ना but where is your heart crocodile के तुमारे दिल कहा है it is there on the tree कि तुम बिल्कुल नहीं यार वो पीट के उपर है let us swim back at once and get it कि या चुलो वापस चलते है swim कर कि और उसको ले ले लेते है मेरे दिल को यार वाइफ मस्टी बेटिंग तुमारी वाइफ निजार कर रही होगी रिप्राइटी मंकी और उसके इंदर आप कॉन्फिडेंस बढ़ा था oh dear what a mistake hissed croc hissed मतलब जैसे हम ऐसे आवाज नहीं करें like जैसे कुछ बुरा हो गया तो बुरी सी फीलिंग आ रही यार ये क्या कर दिया हमने यार क्यों इतरी बिड़ी गलती कर दी they laughed अब वो हसे बहुत जोर जोर से और इस बाद जो क्रोकोडायल था वो मुड़ा और वापस वो लोग पेड़ पे चल पड़े on the river bank अब जैसी वो पेड़ दुबार से river के किनारे पोचे मंकी दुबार से पेड़ पे जंप कर गया और उसके बाद उसने एक घहरी सास ली देव शांती की he plucked a fruit of two from the nearest branch and throw them down said let your wife have some fruit rather than my heart fresh fruits are good for your mind and body goodbye friend and if we don't mind we won't meet again अब जैसी वो लोग नदी करार पोचते हैं जो बंदर है वो फटा फट अपने पेड़ पे चड़ता है और वो कुछ पेड़ किस है फ्रूट ओड़ता है और क्रोकोड़ पे फैकता है कि एलो यार तुम अपनी वाइफ को मेरे दिल के जगह यह fruits दे दे ना जो fruits है यह दिल के लिए और दिमाग के लिए ज़्यादा अच्छे होते हैं mind and body के लिए goodbye हम लोग कभी नहीं मिलेंगे अब the crocodile was sad and wiser अब जो crocodile था वो काफी दुखी भी था और काफी समझदारी बन गया था इस incident के बाद अब उसने कुछ मगर मच के आसू निकाले जो इस पोएंचे से लिखा वा है कि जो मगर मच के आसू थे यह काफी जादा असली थे ऐसा नहीं अखली थे जिन्विन थे मगर मच के आसू और फिर वो फड़ा फड़ा से जल जाता है अपनी वाइफ को पताने के लिए कि हुआ गया और उनकी जो प्लान था उसको क्या कैसे मंकी ने उनको फियल कर दिया सो असी के साथ हमारे पुरग पुरग चाप्टर कंप्रीट होता है यही था असली वारा चाप्टर जो असली मंकी और क्रोकड़ाल की सूरी हो ऐसे प्ले होती है अगर कोई भी प्रॉब्लम है सजेशन आप मुझे नीचे कमेंट करके परता सकते हैं स्टूरेंट एंड बाय स्टूरेंट